आज हम डिस्कस करेंगे mass production technology of Campoletis chloridae. सबसे पहले इंट्रोडक्शन की बात की जाए तो कैम्पोलेटिस क्लोरिडी जो है वो एक इंपॉर्टेंट लार्वल पैरासिटोइड है। जिस टाइप से प्रीवियस लेक्चर में हमने डिस्कस किया था mass production technology of Trichogramma, तो ट्राइकोग्रामा जिस टाइप से एक एग पैरासिटोइड है उसी टाइप से कैम्पोलेटिस क्लोरिडी जो है वो एक लार्वल पैरासिटोइड है। और जिस टाइप से लेबोरेटरी कंडीशन में ट्राइकोग्रामा को कोर्सायरा सिफेलोनिका के ऊपर फीड कराया जाता है, उसी टाइप से कैम्पोलेटिस क्लोरिडी जो इंसेक्ट है वो हेलिकोवर्पा आर्मिजेरा के ऊपर फीड करता है या हेलिकोवर्पा आर्मिजेरा कैम्पोलेट कैम्पोलेटिस क्लोरिडी के लिए एक होस्ट की तरह व्यवहार करता है। हेलिकोवर्पा आर्मिजेरा जो है वो एक सीरियस पेस्ट है। जनरली कॉटन, चिकपी और पीजन पी जैसी क्रॉप्स के को ये डैमेज करता है। उसके अलावा ये ग्रेन लेग्यूम्स और सीरियल्स के ऊपर भी बहुत अधिक मात्रा में डैमेज करता है। हेलिकोवर्पा आर्मिजेरा एक सीरियस पेस्ट है मेनली कॉटन और चिकपी का। पर जैसे जैसे कॉटन की वेराइटीज़ में डेवलपमेंट होने लगा, कॉटन स्पीसीज में डेवलपमेंट होने लगा, उसी दौरान इंट्रोड्यू इंट्रोडक्शन हुआ बीटी ट्रांसजेनिक क्रॉप्स का। बीटी ट्रांसजेन ट्रांसजेनिक जो क्रॉप्स हैं वो हेलिकोवर्पा आर्मिजेरा के लिए रेसिस्टेंस है, यानी कि हेलिकोवर्पा आर्मिजेरा जो पेस्ट है वो ट्रांस बीटी ट्रांसजेनिक जो क्रॉप है कॉटन की, उसके ऊपर वो अटैक नहीं कर पाता। और इसी फील्ड में डेवलपमेंट होने के साथ कैम्पोलेटिस क्लोरिडी का जो डेवलपमेंट है वो कॉटन की क्रॉप में थोड़ा कम पड़ने लग गया, क्योंकि कैम्पोलेटिस क्लोरिडी जो है वो हेलिकोवर्पा आर्मिजेरा के ऊपर फीड करता है और कॉटन की जो बीटी ट्रांसजेनिक जो कॉटन की क्रॉप है उस वो रेसिस्टेंट हो गई है हेलिकोवर्पा आर्मिजेरा के लिए, तो हेलिकोवर्पा आर्मिजेरा अब उस कॉटन की क्रॉप के ऊपर अटैक नहीं करेगा, तो कॉटन की फील्ड में हेलिकोवर्पा आर्मिजेरा के लार्वा नहीं मिलेंगे, तो जो कैम्पोलेटिस क्लोरिडी जो है उसका वहाँ पर जो सर्वाइवल है वो थोड़ा डिफ़िकल्ट हो जाता है। जिस टाइप से इमेज में शो हो रहा है ये जो इंसेक्ट है ये है कैम्पोलेटिस क्लोरिडी और ये लार्वा के ऊपर हेलिकोवर्पा आर्मिजेरा के लार्वा के ऊपर ये फीड कर रहा है। ऐसा नहीं है कि कैम्पोलेटिस क्लोरिडी जो इंसेक्ट है वो सिर्फ हेलिकोवर्पा आर्मिजेरा के ऊपर ही अटैक करता है या सिर्फ उससे ही होस्ट के रूप में यूज़ करता है। इसके अलावा वो इन पेस्ट की अदर कुछ स्पीसीज़ हैं जिनके ऊपर भी वो फीड करता है। पर जनरली ये देखा गया है कि कैम्पोलेटिस क्लोरिडी का जो मैक्सिमम कोकून फॉर्मेशन होता है और जो अडल्ट का इमरजेंस होता है, मतलब अडल्ट कितनी जल्दी निकलेगा, ये सबसे ज़्यादा जब वो हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा पेस्ट के ऊपर फीड करता है तब सबसे ज़्यादा कोकून फॉर्मेशन देखा गया है और अडल्ट की इमरजेंस जो है वो बहुत ज़्यादा जल्दी देखी गई है अदर इंसेक्ट होस्ट के कंपैरिजन में। जो लार्वल एंडोपैरासिटाइ एंडोपैरासिटोइड है कैम्पोलेटिस क्लोरिडी, वो जनरली लेपिडोप्टेरा के जो इंसेक्ट्स हैं उनके ऊपर ही पैरासिटिज्म को शो करता है, या फिर उनके जो लार्वा हैं उनके ऊपर लेपिडोप्टेरा ऑर्डर के जो इंसेक्ट्स हैं उनके लार्वा के ऊपर ही ये फीड करता है। पर हाँ, ऐसा कहा जा सकता है कि जो कैम्पोलेटिस क्लोरिडी जो इंसेक्ट है उसका सर्वाइवल किस टाइप से होता है, उसका डेवलपमेंट, इन सब के उसके क्या-क्या क्रॉप होस्ट कौन-कौन से हैं, या फिर वो डिफरेंट इंसेक्ट्स के ऊपर डिफरेंट लार्वाज के ऊपर किस टाइप से फीड करता है, इन सब की जो जानकारी है वो अभी इतनी ज़्यादा डेवलप नहीं है जितनी हम अदर इंसेक्ट्स की बात करें। जैसे कि ट्राइकोग्रामा के ऊपर जितनी स्टडी हो चुकी है उतनी स्टडी इसके ऊपर नहीं हुई है, या फिर इसकी जानकारी अभी कम है। जो कैम्पोलेटिस क्लोरिडी के जो एग्स हैं वो जनरली एक से डेढ़ दिन में हैच हो जाते हैं। हैचिंग का मतलब होता है कि एग से, एग से लार्वा निकलने की जो प्रोसेस होती है उसे हैचिंग बोलते हैं। तो जो एग होते हैं वो एक से डेढ़ दिन के बीच में हैच हो जाते हैं। जो हम टोटल एग और लार्वल डेवलपमेंट पीरियड की बात करते हैं तो ये टोटल पीरियड होता है सेवन टू एट डेज़ का। और जो लार्वा है वो अपनी फीडिंग को कंप्लीट कर लेता है हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा के ऊपर। जब ये अपनी ग्रोथ को कंप्लीट करता है, यानी कि अपनी लार्वल डेवलपमेंट को कंप्लीट करता है, तो जो कैम्पोलेटिस क्लोरिडीज के जो लार्वा हैं वो इमर्ज होते हैं होस्ट के लार्वा के पास से। यानी कि सबसे पहले हम Mass Production टेक्नोलॉजी की जब बात करेंगे कैम्पोलेटिस क्लोरिडी की, तब इसे हम और थोड़ी डिटेल में समझेंगे कि किस टाइप से ये हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा के जो लार्वा है उसके ऊपर फीड करता है और उसको हम किस प्रकार से इसकी रियरिंग करते हैं। जब कैम्पोलेटिस क्लोरिडी के एग से लार्वा निकलता है और जब लार्वा जो है वो अपना लाइफ साइकिल कंप्लीट करके प्यूपल स्टेज में जाने वाला होता है, तब यह अपने चारों ओर एक कोकून बना लेता है और उसके बाद ये प्यूपल पीरियड में चला जाता है। इसका जो प्यूपल पीरियड होता है वो जनरली सिक्स डेज़ का होता है और इसके पोस्ट एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट यानी कि एम्ब्रियो के निकलने के बाद का जो डेवलपमेंट है उसे हम बोलेंगे पोस्ट एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट। तो जो पोस्ट एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट है वो जनरली थर्टीन टू फोर्टीन डेज में ये कंप्लीट कर लेता है। It means Campoletis chloridae का जो पोस्ट एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट पीरियड है वो अप्रोक्स थर्टीन टू फोर्टीन डेज है। नेक्स्ट आता है mass production of Campoletis chloridae. Campoletis chloridae का जो Mass Production है उसके लिए हमें एक आर्टिफिशियल डाइट भी बनानी पड़ती है, क्योंकि जब हम कैम्पोलेटिस क्लोरिडी को लैब के अंदर बहुत ज़्यादा मात्रा में प्रोड्यूस करेंगे तो उसे फीडिंग करने के लिए होस्ट की होस्ट की मात्रा भी चाहिएगी और उस होस्ट को भी जीवित रखने के लिए या उस होस्ट से भी लार्वा को प्रोड्यूस कराने के लिए, क्योंकि सीधी सी बात है कैम्पोलेटिस क्लोरिडी जो है वो तो लार्वा के ऊपर ही फीड करेगा और हमें होस्ट लार्वा को लेबोरेटरी में लाना होगा और उसको वो मीडियम देना होगा जिससे वो लार्वाज जो हैं वो और ज़्यादा मात्रा में प्रोड्यूस हों। तो सबसे पहले हम हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा को फार्मर के फील्ड से, यानी कोई भी फील्ड जो है जनरली चिकपी के फील्ड से, जो हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा के लार्वाज हैं उनको हम कलेक्ट करेंगे। उनको chickpea based semi synthetic artificial diet, ये आ, मतलब संश्लेषित तरीके से इंसान ह्यूमंस के द्वारा बनाई गई एक आर्टिफिशियल डाइट जिसमें कि चिकपी भी होता है, क्योंकि हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा जो है वो चिकपी की क्रॉप को सबसे ज़्यादा पसंद करता है, तो इसीलिए chickpea based semi synthetic artificial diet हम बनाते हैं हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा के लार्वीज के लिए, उसको उसके ऊपर फीड करवाते हैं और लेबोरेटरी कंडीशंस में हम उसको रख देते हैं। उसके बाद जब लार्वा से बड़े होकर मोथ निकलेंगे, इसकी पूरी लार्वा के बाद प्यूपा, उसके बाद जब मोथ निकलते हैं तो हम उनको अलग अलग वुडन केजेस में रख लेते हैं, अलग अलग पिंजरों में रख लेते हैं लेबोरेटरी कंडीशन में, और उनको टेन परसेंट सुक्रोज के सॉल्यूशन के फीड कराते हैं, यानी कि वो जो बड़े मोथ निकले हैं उनको हम फीडिंग करवाते हैं। जब उनकी फीडिंग हो जाती है तो हम जो मोथ्स हैं उनको मेटिंग के लिए छोड़ देते हैं, और जब वो मेटिंग कर लेते हैं तब फीमेल जिन्हें कि ओविपोजिशन करना है उनको अलग अलग केजेस में रख देते हैं। अप्रोक्स इनका जो टेम्परेचर मेंटेन रखा जाता है वो होता है 27 प्लस माइनस टू डिग्री सेंटीग्रेड, और ह्यूमिडिटी जो है वो 65 टू 85 डिग्री ह्यूमिडिटी रखी जाती है। हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा जो है उसको फील्ड जो लेबोरेटरी है उसमें इसलिए मेंटेन किया जाता है ताकि कैम्पोलेटिस क्लोरिडी जो है उसकी कंसंट्रेशन को हम मेंटेन कर सकें, क्योंकि अल्टीमेटली हमें जो बहुत ज़्यादा घातक पेस्ट है हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा को उसको फील्ड कंडीशंस में बायोलॉजिकली कंट्रोल करना है। इसीलिए हम चाह रहे हैं कि हम कैम्पोलेटिस क्लोरिडी जो इंसेक्ट है उसका हम डेवलपमेंट कराएं, उसकी हम Mass Production करवाएं। कैम्पोलेटिस क्लोरिडी का Mass Production करने के लिए सबसे पहले हम कैम्पोलेटिस क्लोरिडी के कुछ कोकून्स को, कोकून्स मतलब जो प्यूपल स्टेज में है, उनको हम चिकपी के फील्ड से कलेक्ट कर लेते हैं। अब ये हमें चिकपी के फील्ड में ही क्यों मिलेंगे, क्योंकि चिकपी के फील्ड में हमें हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा मिलते हैं। हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा जो पेस्ट है उसी के लार्वा के ऊपर कैम्पोलेटिस क्लोरिडी जो है वो फीड करता है। तो हम हमें चिकपी के फील्ड में कैम्पोलेटिस क्लोरिडी के जो इंसेक्ट्स हैं वो मिल जाएंगे। तो उसके जो कोकून्स होते हैं, कोकून स्टेज में जो इंसेक्ट है उसको हम कलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद हम उनको इंडिविजुअली ग्लास वाइल्स में डालते हैं ताकि एडल्ट बन जाए। जब एडल्ट बन जाते हैं, जब वास्प रिलीज हो, इसके एडल्ट्स को हम वैस्प बोल सकते हैं, जब वेस्प रिलीज हो जाते हैं तो हम इनको एक केज में रख देते हैं मेटिंग होने के लिए और उनको ten percent honey solution feed करवाते हैं। जो फीमेल्स जिन, अब उन फीमेल्स को सेपरेट कर लेंगे जिनको ओविपोजिशन करना है, उनको सेपरेट ट्रांसपेरेंट प्लास्टिक वायल्स में रखते हैं एक पेट्री डिश में इन्वर्टेड कंडीशंस में। और एक सिंगल हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा का जो लार्वा है, मतलब एक लार्वा एक फीमेल को देंगे। कैम्पोलेटिस क्लोरिडी की एक फीमेल जिसे ओविपोजिशन करना है उसको हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा का एक लार्वा मिलेगा ताकि वो अपना ओविपोजिशन कर सके और उस लार्वा के ऊपर वो फीड कर सके और उस लार्वा को खा सके। जनरली जो कैम्पोलेटिस क्लोरिडी का जो पैरासिटिज्म देखा जाता है वो वन टू टू मिनट का देखा जाता है। हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा के लार्वा को जब वो पैरासिटिज्म पूरी कंप्लीट हो जाती है तो हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा के जो लेफ्ट जो लार्वा होता है उसको रिमूव कर लेते हैं और उसकी जगह पर चिकपी बेस्ड आर्टिफिशियल डाइट रख देते हैं आगे के डेवलपमेंट के लिए। और इस कल्चर को इसी टाइप से मेंटेन किया जाता है। इसी टाइप से हम कैम्पोलेटिस क्लोरिडी की जो इंसेक्ट है उसको हम प्रोड्यूस करते रहते हैं और इसको बाद में फील्ड में छोड़ने पर ये हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा के लार्वास के ऊपर के ऊपर फीड करती है। और इसके कल्चर को मेंटेन रखते हैं हम 27 plus minus two degree centigrade temperature and 65 to 75 percent relative humidity पे।